Hello friends, welcome to my channel crack your competition with Anjali. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग 30 दिसंबर 2021 का जो पिछले साल सीटेट का ऑनलाइन एग्जाम हुआ था उसका पेपर फर्स्ट का को सॉल्व करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स इस वीडियो में हम लोग पेपर 30 दिसंबर 2021 का पूरा पेपर फर्स्ट पेपर सॉल्व करेंगे। फ्रेंड्स सबसे पहले हम लोग सी डी का CDP का पेपर सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, एक बालिका कूदना सीखने से पहले चलना और उछलना सीखती है, यह विकास के किस सिद्धांत को दर्शाता है? तो यह दर्शाता है फ्रेंड्स विकास पूर्व अनुमानित प्रतिमानों का अनुसरण करता है। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टू, बालकों में वृद्धि और विकास में क्या शामिल है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, दोनों मात्रात्मक एवं गुणात्मक परिवर्तन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित में से कौन सा कारक भौतिक एवं सामाजिक दुनिया की जटिल शक्तियों को संबोधित करता है जो किसी बालिका अनुभवों को उसके विकास के दौरान प्रभावित करते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर थ्री, लालन पालन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित में से कौन सा आ, सी बच्चे के बच्चों के समाजीकरण के प्रथम प्राथमिक संस्थाएं हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, परिवार एवं पास पड़ोस। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, कमल स्वयं को तर्क देता है कि यदि तनु उसे एक क्रेयोन देगी तो वह उसे भी एक क्रेयोन देगा ताकि उपहारों के लेन देन में समानता हो। कमल लॉरेंस कोहलबर्ग के नैतिक विकास के किस चरण पर है? तो यह है यांत्रिक उद्देश्य अभिनवीकरण के चरण पर। ऑप्शन नंबर वन हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, संज्ञानात्मक विकास के किस चरण में बच्चे एक दूसरे के साथ खेल संबंधी विचार साझा करते हैं और समझ को के संकेत वस्तुओं के को दर्शाते हैं, सुदृढ़ करते हैं, लेकिन संरक्षण करने में असक्षम होते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर थ्री, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, एक छः वर्षीय बालिका सोचती है कि लंबे गिलास में छोटे और चौड़े बर्तन से अधिक पानी आता है, यद्यपि उसकी आंखों के सामने ही पानी एक बर्तन से दूसरे बर्तन में पलटा गया है। पियाजे के अनुसार बालिका की यह सोच किस योग्यता की कमी के कारण है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स हमारा ऑप्शन नंबर थ्री, अकेंद्रीयता के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, बच्चा मैं पहेली के इस हिस्से को पूरा नहीं कर पा रहा हूँ। अध्यापक यहाँ कौन सा टुकड़ा आना चाहिए क्योंकि ये बिल्ली के पैर हैं? बच्चा पंजे। अध्यापक सही, कौन सा टुकड़ा पंजे जैसा दिखता है? बच्चा यह वाला। उपर्युक्त बातचीत में सामाजिक अंतःक्रिया की किस विशेषता पर प्रकाश डाला जा रहा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर थ्री, पान। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, लेव वाइगोत्स्की का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत किससे संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, सामाजिक सांस्कृतिक दृष्टिकोण से। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, पियाजे के सिद्धांतों पर आधारित आधारित एक रचनावादी कक्षा में बच्चे किस तरह से सीखते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, स्वतः स्फूर्त गतिविधियों से सीखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eleven, Howard Gardner के बहुबुद्धि सिद्धांत के अनुसार यदि किसी व्यक्ति में दूसरों के अभिप्राय, भावनाएं और व्यवहार को समझने की योग्यता है तो उसमें निम्नलिखित में से कौन सी बुद्धि कही जाएगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर फोर, अंतःवैयक्तिक बुद्धि। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, अध्यापकों को उदाहरण देते हुए महिलाओं को नर्स व अध्यापिका दिखाने में तथा पुरुषों को डॉक्टर या पायलट दिखाने तक सीमित नहीं करना चाहिए। इससे क्या चिन्हित होता है? इससे चिन्हित होता है जेंडर रूढ़िवादिता और जेंडर रूढ़िबद्धता, रूढ़िबद्ध लचीलापन। ऑप्शन नंबर टू और थ्री दो, सॉरी फ्रेंड, जेंडर समरूपता। ऑप्शन नंबर टू और फोर इसका सही आंसर हो जाएगा। दोनों ही ऑप्शन हमारे यहाँ पर सही होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन, कथन ए, बच्चों के भाषाई विकास के लिए प्राथमिक स्तर की कक्षाओं में मुद्रित समृद्ध परिवेश आवश्यक है। ए वाला हमारा सही हो जाएगा। कारण आर, भावनाओं की अधिगम में महत्वपूर्ण भूमिका है, ये भी सही हो जाएगा। हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, ए और आर दोनों सही हैं, लेकिन आर सही व्याख्या नहीं है ए की। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, जब हरजोत को अपने प्रदत्त कार्य में सितारा नहीं मिलता तो वह बहुत परेशान हो जाती है। अपने काम के संदर्भ में दी गई किसी भी आलोचनात्मक टिप्पणी के प्रति वह रक्षात्मक रुख अपनाती है। इस संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा उपागम सबसे अधिक प्रभावकारी होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, उसे रचनात्मक प्रतिपुष्टि देना और अपना काम दोहराने के लिए कहना। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्नलिखित में से कौन सी पोर्टफोलियो की विशेषता नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, पोर्टफोलियो में असंबद्ध परीक्षण और क्विज होते हैं और अधिगम के उत्पाद को सुनिश्चित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्सटीन, सामान्य कक्षा में विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को शामिल करने का उद्देश्य प्राप्त करने के लिए अध्यापक को क्या करना चाहिए? नंबर वन, बालक विशेष के मजबूत पक्ष, रुचियों और आवश्यकताओं की पहचान करना सही। नंबर टू, वैयक्तिक भिन्नताओं का निरादर करना और एक समान एक समानता सुनिश्चित करना सही। नंबर थ्री है, अधिगम को सहज बनाने के लिए आकलन आकलन युक्तियों को का अनुकूलन करना सही। नंबर चार है, प्रत्येक के लिए वैयक्तिक शिक्षा योजना बनाना, ये वाला भी सही है। हमारा आंसर हो जाएगा option number four, one two three four. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, प्रकाश, ध्वनि, स्पर्श और अन्य सांवेगिक जानकारी के प्रति अति संवेदनशीलता, संचारण में शाब्दिक क्षीणता और अशाब्दिक होना, नित्य क्रमों पर अन्य व्यक्तियों को अति निर्भरता और दूसरों से नजर चुराना किन बच्चों के प्राथमिक लक्षण हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, स्वलीन स्पेक्ट्रम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एटीन, निम्नलिखित में से कौन सी रणनीति कक्षा में सुविधा वंचित समूहों से आने वाले बच्चों को शामिल करने के लिए प्रभावशाली नहीं रहेगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, समूह संबद्धता के आधार पर पृथक पृथक बैठने की व्यवस्था करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। एक तरफ दिव्यांगता है, दूसरी तरफ उसके विषय में वर्णन किया हुआ है। तो जो डिस्फेजिया है वो किससे संबंधित होती है फ्रेंड्स? तो डिस्प्रेजिया में है, जो संबंधित है वो भाषाई विकार जो संप्रेषण कौशल और बोध की योग्यताओं को प्रभावित करता है। ए वाले का हमारा चौथा हो जाएगा। डिस्प्रेक्सिया जो है वो है संतुलन, सूक्ष्म गत्यात्मक नियंत्रण और गति बोधक समन्वयन वाले रोजमर्रा के कामों को करने में कठिनाई। और सी डिस्कैलकुलिया जो है वो है हमारा आ, तीसरा वाला, वह दिव्यांगता जो शिक्षार्थियों की गणितीय गणनाओं को करने की दक्षता को प्रभावित करती है। और डिस्ग्राफिया वह दिव्यांगता जो संबद्धता के साथ लिखने की योग्यता को प्रभावित करती हैं। ये चारों ही हमारे दिव्यांगता और उनसे लिखित वर्णन से रिलेटेड हैं फ्रेंड्स। तो हमारा ए का हो जाएगा चौथा, बी का पहला, सी का तीसरा और डी का दूसरा। तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर फोर, इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, अध्यापक किस तरह से रचनात्मक चिंतन को प्रेषित कर सकते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर थ्री, शिक्षार्थियों को समस्याओं के समाधान के लिए भिन्न भिन्न तरीके अपनाने के अवसर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, बच्चे को किसी समस्या समाधान ढूंढने में किस प्रकार क्रम को अपनाना चाहिए? तो इसका हो जाएगा हमारा पहला, समस्या की पहचान, परिकल्पना बनाना, परिकल्पना का परीक्षण, आंकड़ों का संग्रहण, पहला वाला हो जाएगा हमारा। समस्या को परिभाषित करना, समस्या का विश्लेषण करना, परिकल्पना बनाना, परिकल्पना का परीक्षण। हमारा जो है फ्रेंड्स ये पहला और तीसरा दोनों ही सही हो जाएंगे। ठीक है फ्रेंड, दोनों ही ऑप्शन इसमें सही दिए हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, वह शिक्षिका जो यह मानती है कि उसकी कक्षा का प्रत्येक छात्र अधिक अध्ययन करने से अपना प्रदर्शन सुधारने में सक्षम है, बच्चों की सफलता का श्रेय किसको देती है? तो इसका right answer option number two हो जाएगा, बच्चों के प्रयत्न को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, एक अध्यापक को बहुत अधिक अपेक्षाएं किससे रखनी चाहिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, जेंडर और वर्ग को ध्यान में न रखते हुए सभी विद्यार्थियों से। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, किस दृष्टिकोण के अनुसार अधिगम एक सक्रिय एवं सामाजिक प्रक्रिया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, सामाजिक संरचनावादी दृष्टिकोण। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, पीटर कहता है मैं असफल हूँ क्योंकि मैं मूर्ख हूँ और इसका मतलब है कि मैं हमेशा ही असफल होऊंगा। यह क्या दर्शाता है? तो यह दर्शाता है सीखी गई निस्सहायता, बेचारगी। ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार डैश का प्रयोग डैश को प्रोत्साहित करने के लिए करना चाहिए। तो इसमें फिल इन द ब्लैंक्स में फ्रेंड्स क्या आएगा? तो उसमें आएगा अनुभव जनित अधिगम समालोचनात्मक चिंतन। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार अनुभव जनित अधिगम का प्रयोग समालोचनात्मक चिंतन को प्रोत्साहित करने के लिए करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, विद्यार्थियों के अधिगम में उन्नति होने की संभावना कब है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर टू, अध्ययन सामग्री को संकला-, संकलनात्मक ढांचे में सुव्यवस्थित किया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, निम्नलिखित में से कौन से अध्यापक अकादमिक अधिगम समय को बढ़ाने में प्रभावशाली होंगे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, वह अध्यापक जो अपने विद्यार्थियों को बताती है कि उन्हें कोई गतिविधि कब तक पूरी कर लेनी है और दूसरी क्रिया में जाने के समय संगीत की धुन बजा देती है। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, जब कोई विद्यार्थी परीक्षा में असफल होता है होती है तो इसका अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ है कि व्यवस्था की यह व्यवस्था की असफलता है। ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी, अभिकथन ए, विद्यार्थियों को अर्थ ग्रहण करने में अपनी स्वाभाविक रुचियों को पोषित करने के लिए अवसर मिलने चाहिए, जैसे कि तरह तरह की वस्तुओं का उपयोग करना, प्रयोग एवं परीक्षण करना, मानस मंथन और चर्चाएं करना। ए वाला हमारा सही हो जाएगा। कारण आर्य अधिगम की प्रकृति क्रियाशील और सामाजिक है, आर, आर वाला भी सही हो जाएगा। हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, ए और आर दोनों सही हैं और आर सही व्याख्या करता है ए की। फ्रेंड्स हमारा CDP का पेपर सॉल्व हो चुका है। अब हम लोग मैथ्स पेडागोजी का पेपर सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स से। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है हमारा, स्थानीय मान की संकल्पना के शिक्षण के लिए अध्यापक कक्षा में भिन्न भिन्न प्रकार की सामग्री लाता है, जैसे गिनतारा, डीन्स ब्लॉक, rupee one, rupee ten, rupee hundred के नकली मुद्रा नोट। उपरोक्त स्थिति में अध्यापक डीन सिद्धांत के कौन से नियम का आश्रय ले रहा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर थ्री, बोधात्मक परिवर्तनशीलता नियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, त्रुटियां गणित में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। यह वाक्य सही है क्योंकि शिक्षक को यह समझने में मदद मिलती है कि बच्चे ने गणितीय अवधारणाओं का निर्माण कैसे किया है। ऑप्शन नंबर टू हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, छात्रों को जब दो भिन्नों का योग करने के लिए कहा जाता है तब बहुधा इस साधारण त्रुटि का सामना होते हैं, होता है। वे अंश को अंश से जोड़ देते हैं और हर को हर में। इस भ्रांति का क्या संभावित कारण हो सकता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, योग में सीखे गए तथ्यों का सामान्यीकरण भिन्नों पर लागू करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, छात्रों के आंकड़ों के संग्रहण की समझ के आकलन के लिए सर्वाधिक उपयुक्त रचनात्मक कार्य है। तो कौन सा कार्य है फ्रेंड्स? ऑप्शन नंबर थ्री, सर्वेक्षण पर आधारित परियोजना। ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, प्राथमिक स्तर पर छात्रों को गणितीय क्रियाकलापों में व्यस्त रखना बहुत तरीकों से सहायक हो सकता है, जैसे कि ए, छात्रों को कई अमूर्त अवधारणाओं का अन्वेषण करने और परिकलन रणनीतियों को सीखने के अवसर प्रदान करता है। ए वाला हमारा सही हो जाएगा। बी, समय सारणी में दिए गए खाली कालांशों का उपयोग करने में सहायता करता है। बी हमारा गलत है। सी है हमारा छात्रों को उनकी गणितीय समझ एवं विवेचन को और गहन करने में सहायता करता है। सी वाला सही हो जाएगा। डी है संकलित आकलन के उपकरण का कार्य करता है, ये गलत हो जाएगा। ए और सी हमारा आंसर हो जाएगा। तो हमारा आंसर हो जाएगा friends option number four, A और सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन, ज्यामिति को गणित का एक महत्वपूर्ण क्षेत्र माना गया है और प्राथमिक गणित का यह एक अभिन्न भाग होना चाहिए। ऐसा इसलिए है क्योंकि ज्यामिति के अनुभव दैनिक जीवन में अधिगम और गणितीय विचारों एवं अवधारणाओं के अधिगम और दृश्यीकरण में सहायता करते हैं। ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी टू नंबर क्वेश्चन, सुश्री श्रेया एक प्राथमिक कक्षा की गणित अध्यापिका अपने शिक्षार्थियों को दो अंकों वाली संख्याओं का योग पढ़ाने के लिए विविध विधियों का उपयोग करती हैं। जैसे फ्रेंड्स यहाँ पर आपको दिए हुए हैं तीन न्यूमेरिकल्स, उसकी शैक्षिक विधि के लिए निम्न में से कौन सा कथन अत्यंत उपयुक्त है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर टू, वह अपने छात्रों को गणित में प्रश्नों को हल करने के लिए विविध उपागमों को प्रस्तुत कर रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री, कंचों के खेल में रेणु चार कंचे हार जाती है, उसके पास सात कंचे बचे हैं, उसने कितने कंचों के साथ खेल शुरू किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, योग पर संदर्भात्मक प्रश्न का। यह जो प्रश्न है वो किसका उदाहरण है? योग पर संदर्भात्मक प्रश्न का उदाहरण है। ऑप्शन नंबर टू वन इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी फोर नंबर क्वेश्चन, हम साष्टिक पद्धति का उपयोग कहाँ पर करते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, कोणों को मापने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव, कक्षा एक और दो में राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 की दृष्टि से गणित के शिक्षण और अधिगम के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, गणित को अन्य विषयों जैसे भाषा, कला और पर्यावरण अध्ययन आदि के साथ समाकलित किया जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स, रचनावादी कक्षा में दशमलवों के गुणन का परिचय देने के लिए निम्न में से में अत्यधिक उपयुक्त कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर वन, दशमलव को प्रदर्शित करने के लिए ग्राफ ग्रिड ग्रिड का प्रयोग करना तथा उसके बाद दशमलव के गुणन का परिचय देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन, प्रतिशतता की अवधारणा पढ़ाते हुए कक्षा में विषय त्योहारों के मौसम में बिक्री और छूट पर विचार विमर्श प्रारंभ किया गया। कक्षा में इस प्रकार की चर्चा छात्रों को कक्षागत गणित और बाहर की दुनिया के गणित में संबंध बनाने में मदद मिलती है, जिससे उनकी संकल्पनात्मक समझ में बढ़ोतरी होती है। ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट, बच्चों के गणितीय चिंतन के आकलन के लिए निम्न प्रश्नों में से कौन सा अत्यंत उपयुक्त है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, यदि फोर पॉइंट ट्वेंटी फाइव को जीरो से एक के बीच किस सं, किसी संख्या से गुणा किया जाए तो गुणनफल फोर पॉइंट टू फाइव के कम या अधिक होगा, स्पष्ट कीजिए। ऑप्शन नंबर थ्री हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन, इनमें से कौन सी गतिविधि एक शिक्षिका कक्षा दो के बच्चों को एक अंक की संख्याओं के व्यवकलन पढ़ाने के लिए उपयोग कर सकती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर वन, छः बिंदु बनाना और उनमें से दो बिंदुओं पर गोला बना देना, फिर बच्चों से बचे हुए बिंदुओं को गिनने के लिए कहना। यह गतिविधि समान प्रकार के उदाहरणों से दोहराना। ऑप्शन नंबर वन इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, रेहाना गणित की एक अच्छी अध्यापिका बनना चाहती है। गणित की अच्छी अध्यापिका बनने के लिए उसमें डैश होना चाहिए, होनी चाहिए। क्या होना चाहिए? संकल्पनात्मक समझ, गणितीय ज्ञान को वास्तविक जीवन से संबंधित करने की क्षमता। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स, हम लोगों ने मैथ्स पेडागोजी का पेपर भी सॉल्व कर लिया। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और ईवीएस के पेपर को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन है जो कि फ्रेंड्स यहाँ पर दिया हुआ है। इस ये एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, मैं आपको पढ़ के बता दे रही हूँ, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर कॉपी में नोट कर लीजिए। ये वाला क्वेश्चन आया हुआ है, इसका आंसर की में आंसर दिया हुआ नहीं है और मैंने इसको सॉल्व भी नहीं कर पाया है, तो इसको आप एक बार सॉल्व कर लीजिएगा। मैं आपको क्वेश्चन पढ़ के भी बता दे रही हूँ। ईवीएस की एक अध्यापिका की कक्षा में अबू धाबी का एक छात्र अध्यापिका की ऑनलाइन कक्षा लेने का नियत समय दस बजे है। अबू धाबी वाले विद्यार्थी का उसकी ऑनलाइन कक्षा में अपने घर से उपस्थित होने के लिए क्या समय होगा? फ्रेंड्स, इस ये थोड़ा न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चन है, इसमें आंसर ही शायद गलत दिया हुआ है, इसलिए आंसर की में इसका आंसर नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू, भारत में भोजन बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस प्रकार के तेल का उपयोग सबसे कम होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, पाम का तेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री, मुख्य अध्यापिका ने ईवीएस का की एक शिक्षिका से अपने ऑफिस के अंदर रखने के लिए पौधे चुनने के लिए कहा, वह अपने निम्नलिखित में से कौन सा समूह चुनेगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number two, aloe vera, money plant, croton. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर, गाँवों में यह देखना साधारण है कि महिलाएं अनाज में से भूसी कैसे निकालती हैं, इस विधि को कहा जाता है। तो इसे क्या कहा जाता है फ्रेंड्स? इसे कहा जाता है निष्पादन फटकना। ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव, जीवों में संबंध जबकि एक जीव को साहचर्य से लाभ होता है और दूसरे को हानि होती है कहा जाता है, इसे कहा जाता है परजीविता। ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स, विशेष क्षेत्रीय प्रजातियां हैं, एक क्षेत्र में पाई जाने वाली प्रजातियां। ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन, निम्नलिखित में से कौन सा से वनोन्मूलन के परिणाम है? ए वायुमंडलीय तापमान में वृद्धि, ए वाला हमारा सही है। वायुमंडल में सी ओ टू के स्तर में वृद्धि, ये भी सही है। भौम जल स्तर में वृद्धि, ये आ, सी वाला हमारा नहीं होगा, ये गलत हो जाएगा। बाढ़ और सूखे जैसी प्राकृतिक आपदाओं के होने की संभावना में वृद्धि, डी वाला सही हो जाएगा। वनोन्मूलन के ये परिणाम है फ्रेंड्स। तो ए बी और डी हमारा आंसर होगा, हमारा आंसर हो जाएगा option number three, A B और डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट, ठंडे और गर्म रेगिस्तान को समझने के लिए निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? ए, गर्म रेगिस्तान में अधिक तापमान होता है जबकि ठंडे रेगिस्तान में कम तापमान होता है। ए वाला हमारा सही है। बी है, कम रे, गर्म रेगिस्तान पर सूर्य और रेत की अधिकता होती है। ठंडे रेगिस्तान में भूमि बर्फ और हिम से आच्छादित होती है। बी वाला भी हमारा सही है। सी है, गर्म रेगिस्तान लाल या नारंगी होते हैं जबकि ठंडे रेगिस्तान स्लेटी होते हैं। ये वाला भी सही है। डी, गर्म और ठंडे रेगिस्तान में ऋतु के उतार चढ़ाव के महत्वपूर्ण प्रभाव की अनुभूति की जा सकती है। ये गलत है। हमारा ए, बी और सी आंसर होगा। तो हमारा आंसर हो जाएगा option number two, A, B और सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन, वन्य जीवन के संरक्षण के लिए राष्ट्रीय उपवन पार्क महत्वपूर्ण है। भारत में कौन सा राष्ट्रीय उपवन सबसे पुराना है? तो सबसे पुराना जो है फ्रेंड्स वो है हमारा जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, नीचे दिए गए पदों से बीज अंकुरण के सही क्रम को पहचानिए। ए, पत्तियां आने के बाद अल्पवयस्क का पौधा अपना भोजन स्वयं बना सकता है। बी, बीज एक छेद से पानी को सोखता है, यह बीजावरण को नरम कर देता है और यह फूट जाता है। सी, बीज से अंकुरण होता है और वह ऊपर की तरफ बढ़ता है। डी, इस स्थिति में बेबी पौधा बीज में उपस्थित भोजन से जीवित रहता है। और ई है, बीज से एक छोटी जड़ निकलती है जो कि नीचे की ओर बढ़ती है। तो फ्रेंड्स बीज के अंकुरण का इसमें हमें सही क्रम बताना है। तो हमारा जो क्रम होगा उसमें पहले नंबर पे हमारा आएगा बी वाला, बीज एक छेद से पानी को सोखता है और यह बीजावरण को नरम कर देता है और यह फूट जाता है। दूसरे नंबर पे आएगा हमारा ई वाला, बीज से एक छोटी जड़ निकलती है जो कि नीचे की ओर बढ़ती है। तीसरे नंबर पे आएगा हमारा डी वाला, इस स्थिति में बेबी पौधा बीज में उपस्थित भोजन के से जीवित रहता है। चौथे नंबर पे आएगा हमारा सी वाला, बीज से अंकुरण होता है और वह ऊपर की तरफ बढ़ता है। और पांचवें नंबर पे आ जाएगा हमारा पत्तियां आने के बाद अल्पवयस्क पौधा अपने भोजन स्वयं बना सकता है। तो हमारा हो जाएगा इसका जो क्रम वो हो जाएगा B C B C D sorry friends B E D C A, B E D C A हो जाएगा। तो हमारा आंसर हो जाएगा option number three. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन, बाजरे के बीज की खेत से प्लेट तक की सही यात्रा को चुनिए। तो इसका जो राइट आंसर होगा हमारा वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर थ्री, फसल काटना, थ्रेशिंग, फटकना, पीसना, गूंथना, बेलना, सेकना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू, लाल आंकड़ों की पुस्तक दर्ज करती है लुप्त प्राय पौधों और पौधे और जानवर। ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फ्रेंड्स, यहाँ पर जो लाल आंकड़ों की पुस्तक का नाम आया है, यहाँ पर ये जो है ये रेड डाटा बुक के बारे में बोला जा रहा है। तो उसमें जो है लुप्त प्राप्त पौधे, लुप्त प्राय पौधे और जानवरों को दर्ज करती है। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर हमारा चार इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री, नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनियरिंग स्थित है। तो यह कहाँ पर स्थित है? यह स्थित है उत्तरकाशी में। ऑप्शन नंबर वन हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है one seventy four number question, पहचानिए कि निम्नलिखित राज्यों में से किसकी दिशा में समुद्र, किसकी एक दिशा में समुद्र है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number two Gujarat, Maharashtra, Goa, Karnataka, Kerala, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Paschim Bengal और उड़ीसा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव, फसल कटने का पर्व खुशी और उल्लास का प्रमुख अवसर होता है, सही कथन को पहचानिए। ए उत्तर प्रदेश, बिहार और मध्य प्रदेश में तिल संक्रांति को मनाया जाता है, ए वाला हमारा सही हो जाएगा। बी है झारखंड में पोंगल और तमिलनाडु में नवान्न को मनाया जाता है, बी वाला हमारा गलत है। सी है गुजरात लोहड़ी को मनाता है और केरल ओणम को मनाता है, सी वाला भी हमारा गलत है। और चौथा है महाराष्ट्र में गुड़ी पड़वा, असम में बिहू और पश्चिम बंगाल में नवान्न मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। हमारा आंसर हो जाएगा ए और डी। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर हो जाएगा, ए और डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number sixty seventy six, Lokesh भूमि भरण और उसके प्रभाव के विषय पर बात कर रहे थे। उन्होंने छात्रों को समीपवर्ती भूमि भरण क्षेत्र पर जाने के लिए कहा तथा उसके विवरण केस स्टडी तैयार करने के लिए कहा। यह क्रियाकलाप महत्वपूर्ण है क्योंकि ए यह विद्यार्थियों को कारण प्रभाव संबंध खोजने में सहायक है, ए वाला हमारा नहीं होगा। बी है हमारा, यह विद्यार्थियों के एक क्षेत्र के भूचरण भू भरण क्षेत्र को जानने में सहायक है, ये भी नहीं होगा। सी है यह छात्रों की कक्षा से बाहर जाने व आनंद देने में सहायक है, ये वाला सही हो जाएगा। और डी है हमारा, यह छात्रों को समस्या के विश्लेषण तथा उसके हल के विषय में सोचने में सहायक है, डी वाला सही हो जाएगा। हमारा आंसर हो जाएगा सी और डी। तो एक मिनट फ्रेंड्स, इसका जो आंसर होगा वो होगा, एक मिनट पढ़ लेते हैं पहले दोबारा से। यह विद्यार्थियों के कारण प्रभाव संबंध खोजने में सहायक होगा और यह विद्यार्थियों को एक क्षेत्र के भूचरण क्षेत्र को जानने योग्य में सहायक होगा, बी वाला तो हमारा सही हो जाएगा। और हमारा जो होगा फ्रेंड्स वो होगा ए बी और बी सी डी। फ्रेंड्स हमारे मेरे हिसाब से इसमें जो सही होगा वो होगा आपका बी और ए बी और डी। फ्रेंड्स इसका आंसर सही होगा, जो कि इसमें ऑप्शन दिया हुआ नहीं है। ए बी और डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन, विद्यार्थियों को पर्यावरण समस्याओं तथा उनके समाधान संबंधित मॉडल बनाने और राष्ट्रीय प्रदर्शनी में भाग लेने के लिए कहा जाता है। यह विद्यार्थियों को संलग्न रखने का अच्छा तरीका है क्योंकि मॉडल बनाने से विद्यार्थियों में सृजनशीलता और समालोचनात्मक सोच का विकास होता है। ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट, पर्यावरण अध्ययन की शिक्षिका निम्नलिखित में से कौन से क्रियाकलाप का अपने विद्यार्थियों में प्रक्रिया कौशल विकसित करने के लिए उपयोग कर सकती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू बागवानी करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन, बगीचे में दो बर्तनों में बीज, बीन के बीज बोए गए। अध्यापक ने राधा को एक बर्तन को छाया में और दूसरा सूर्य के प्रकाश में रखने के लिए कहा। राधा को प्रतिदिन के अवलोकन का रिकॉर्ड रखने को कहा। इससे राधा को सहायता मिलेगी अवलोकन कौशल विकसित करने में। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एट्टी, एक पर्यावरण अध्यापक अपने विद्यार्थियों को एक पर्यावरण संरक्षक कैसे बना सकता है? सर्वश्रेष्ठ संभावना चुनिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, उन्हें अपने इलाके के एक पौधे पेड़ का देखभाल करता बनाकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट्टी वन, निम्नलिखित में से कौन सा से उद्देश्य खोज आधारित शिक्षण से प्राप्त होता है? ए विद्यार्थियों की जिज्ञासा में वृद्धि होती है, सही। विद्यार्थियों की सीखने में व्यस्तता, सही। छात्रों में परस्पर सामाजिक अंतःक्रिया, सही। निम्न स्तरीय संज्ञानात्मक प्रक्रिया का विकास, गलत। हमारा हो जाएगा answer A B C, option number four इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एट्टी टू, छात्रों में शिक्षण योग्यता सुधारने के लिए अनुभवजन्य शिक्षण महत्वपूर्ण है। इनमें से कौन सी उपलब्धि अनुभवजन्य शिक्षण से प्राप्त की जा सकती है? ए ज्ञानेंद्रिय अनुभव सही, बी ठोस अनुभव ये भी सही, सी ज्ञान वृद्धि एवं ग्रेड अंकों में वृद्धि गलत, और डी है कौशल प्रक्रिया में सुधार, ये वाला भी सही हो जाएगा। हमारा आंसर हो जाएगा ए बी और डी, ऑप्शन नंबर वन इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटी थ्री, सचिन सामाजिक आर्थिक अभावग्रस्त पृष्ठभूमि से संबंध रखता है। उसकी कक्षा अध्यापिका श्रीमती खुराना को उसकी सहायता करनी चाहिए और कक्षा में ऐसा वातावरण और स्थिति बनानी चाहिए जिससे उसके सांस्कृतिक और सामाजिक परिवेश को सम्मान से देखा जाए। ऑप्शन नंबर वन इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा एट्टी फोर नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन एक पर्यावरण अध्ययन के अध्यापक के लिए ईवीएस कक्षा को प्रभावशाली बनने में सहायक होगा? ए विद्यालय का बगीचा सही, बी संप्रेषण तकनीकी गलत, सी सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी सही, डी विद्युत उपकरण व टेलीविजन गलत। ए और सी हमारा आंसर होगा, तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन केवल ए और सी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट्टी फाइव, श्रीमती मेहरा अपने छात्रों के परस्पर संबंधों, सामाजिक विशेषताओं, गुणों का विकास करना चाहती हैं। वे अपनी अपनी पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में किस आकलन के साधन का उपयोग करेंगी? ए लिखित प्रश्नोत्तर गलत, बी चर्चा द्वारा सही, सी सामूहिक क्रियाकलाप सही, डी मौखिक प्रश्नोत्तर गलत। हमारा आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स बी और सी, तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन बी और सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एट्टी सिक्स, पर्यावरण अध्ययन के अध्यापक श्री मेहरा जी अपनी कक्षा में हमेशा भारत का मानचित्र लेकर जाते हैं क्योंकि मानचित्र छात्रों को स्थान और दिशाओं की स्थिति को समझाने में सहायक होते हैं। ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट्टी सेवन, अर्जुन अक्सर पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में विद्यार्थियों से खेल के मैदान से लौटते हुए क्या देखा उसके विषय में रोचक प्रश्न पूछते हैं। इस प्रकार वे विद्यार्थियों के किस कौशल का आकलन करते हैं? तो इसका right answer option number three हो जाएगा अवलोकन अवलोकन कौशल का। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट्टी एट, प्राथमिक स्तर के लिए कौन सी विधि पर्यावरण अध्ययन शिक्षण के लिए अच्छी नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, कक्षा अध्यापन में प्रत्यय तथ्य देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एट्टी नाइन, श्रीमती मनीषा पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण के लिए अच्छा वातावरण बनाना चाहती हैं। वे योजना बनाती हैं आसपास के क्षेत्र के सर्वे का आयोजन करना। ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन्टी, पर्यावरण अध्ययन शिक्षण डैश उपागम का अनुसरण करता है। किस उपागम का अनुसरण करता है? सामाजिक रचनावादी उपागम का। ऑप्शन नंबर वन इसका सही आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स, हमारा ईवीएस का पेपर सॉल्व हो गया है। अब हम लोग हिंदी के पेपर को सॉल्व करेंगे। 91 से 99 तक के क्वेश्चंस को पढ़ने के लिए हमें पैराग्राफ को पढ़ना है, तो पैराग्राफ को पढ़ लेते हैं पहले। कछुआ, मगर और शार्क के समान गंगा की डॉल्फिन एक अत्यंत प्राचीन जलचर है। औपचारिक रूप से इसकी खोज सन 1801 में हुई थी। पहले यह दक्षिण एशिया, विशेष रूप से भारतीय महाद्वीप में बहुत बड़े क्षेत्र में फैली हुई थी तथा बड़ी संख्या में पाई जाती थी। यह भारत, बांग्लादेश तथा नेपाल में कई नदियों में मिलती थी, किंतु वर्तमान समय में केवल गंगा, ब्रह्मपुत्र, मेघना और कर्णफुली में शेष बची हैं। कभी-कभी यह चंबल, घाघरा और सप्तकोशी नदियों में भी देखने को मिल जाती है। गंगा की डॉल्फिन भारत के सात राज्यों की चुनी हुई नदियों से मिलती है। ये राज्य हैं असम, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, राजस्थान, झारखंड और पश्चिम बंगाल। यहाँ इसे गंगा, चंबल, घाघरा, गंडक, सोन, कोसी, ब्रह्मपुत्र आदि नदियों तथा इनकी सहायक नदियों में देखा जा सकता है। केवल ताजे पानी की नदियों में रहने वाली यह डॉल्फिन अकेली अथवा बहुत छोटे छोटे झुंडों में रहती है। इसके झुंड में सदस्यों की संख्या प्रायः तीन से अधिक नहीं होती। सामान्यतया बच्चे वाली मादा डॉल्फिन अपने बच्चे के साथ विचरण करती हुई दिख जाती है। फ्रेंड्स, ये हमारा पैराग्राफ था, इससे इम्पोर्ट रिलेटेड जो क्वेश्चन दिए उनको पढ़ लेते हैं। गंगा की डॉल्फिन की खोज किस सन में हुई थी? 1801 में हुई थी। ऑप्शन नंबर वन इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 92, गद्यांश के अनुसार गंगा की डॉल्फिन भारतीय उपमहाद्वीप के किस देश की नदी में पाई जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number three Pakistan. Option number three इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number one hundred sorry ninety three. Friends, ये जो क्वेश्चन है ये ये कह रहा है कि भारतीय उपमहाद्वीप के किस देश में नदी, किस देश की नदी में नहीं पाई जाती, इसीलिए यहाँ पे आ, जो आंसर है वो पाकिस्तान होगा। भारत और बांग्लादेश और नेपाल यहाँ तीनों जगह पाई जाती है। ठीक है फ्रेंड्स, इसमें थोड़ा मैं कंफ्यूज हो गई थी, आंसर मैंने सही बताया आपको। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी थ्री, गंगा की डॉल्फिन भारत के कितने राज्यों की नदियों में पाई जाती है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा सात। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन्टी फोर, गद्यांश के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, डॉल्फिन एक अत्यंत प्राचीन जलीय प्राणी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन्टी फाइव, गंगा की डॉल्फिन कैसे पानी में पाई जाती है? तो ये ताजे पानी में पाई जाती है। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन्टी सिक्स, गद्यांश के अनुसार डॉल्फिन के झुंड में सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तीन से अधिक नहीं होती है। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मादा डॉल्फिन अपने बच्चे के साथ विचरण करती हुई दिख जाती है। में रेखांकित शब्द के स्थान पर कौन सा शब्द प्रयोग कर सकते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर टू घूमते हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन्टी एट, गद्यांश के अनुसार गंगा की डॉल्फिन बहुत बड़ी संख्या में विस्तृत क्षेत्र में पाई जाती थी, किंतु वर्तमान काल में केवल गंगा, ब्रह्मपुत्र, मेघना और कर्णफुली में शेष बची। इस वाक्य का क्या आशय है? तो इस वाक्य का आशय है डॉल्फिन की संख्या में तेजी से कमी आई है। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन्टी नाइन, इनमें से कौन सा विशेषण विशेष्य का उदाहरण नहीं है? तो इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर गंगा नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड, लेकिन उससे पहले हमें पद्यांश को पढ़ना होगा। पालने के सिरहाने गाई जाने वाली लोरियों से लेकर रेडियो से आने वाले समाचारों तक हर जगह छिपे हुए असत्य पर विजय पाना, चाहे वह असत्य हृदय में हो या किताबों में या शोरगुल भरी सड़कों पर, कितना कल्पनातीत आनंद है ज्ञान में यह जान लेने में कि समय के कदम अनिवार्य रूप से किधर बढ़ते रहेंगे और भविष्य अब भविष्य में क्या आने वाला है। फ्रेंड्स हमारा इससे रिलेटेड क्वेश्चन नंबर है वन हंड्रेड, कवि के अनुसार सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, क्या महत्वपूर्ण है? ज्ञान। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है one hundred one number question, झूठ कहाँ कहाँ फैला हुआ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू पुस्तकों गीतों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड टू, कल्पनातीत से तात्पर्य है। तो कल्पनातीत से क्या तात्पर्य है फ्रेंड्स? कल्पना से परे। ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है one hundred three number question, कविता के अनुसार सत्य और ज्ञान से समय और भविष्य का बोध होता है। ऑप्शन नंबर वन इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है one hundred four number question, समय में एक प्रत्यय जोड़ने पर शब्द बनेगा। तो कौन सा शब्द बनेगा समय में एक जोड़ने पर? सामयिक। ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड फाइव, किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? तो उपसर्ग का प्रयोग हुआ है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर थ्री में असत्य में। असत्य में सत्य के आगे आ प्रत्यय आ उपसर्ग का प्रयोग किया गया है। ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर है वन हंड्रेड सिक्स, निम्नलिखित में से सही कथन का चयन करें। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, प्रथम भाषा अर्जन एक प्राकृतिक प्रक्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है one hundred seven number question, निम्नलिखित में से कौन सा पद वाइगोत्स्की के सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, निकटस्थ विकास का क्षेत्र। भाषा में ध्वनि की सबसे छोटी सार्थक इकाई कौन सी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर फोर स्वनिम। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड नाइन, रोहित सात माह का शिशु है, उसने ऐसी ध्वनियाँ बोलना शुरू कर दिया है जिसमें व्यंजन व स्वर दोनों हैं। वह निम्नलिखित में से किसमें संप्रेषण कर रहा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर बबलाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड टेन। यह विचार कि हम अपने आसपास के परिवेश के बारे में क्या सोचते हैं और कैसे उसे देखते हैं, यह भाषा द्वारा सुनिश्चित होता है, किससे संबंधित है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा सापिर वोर्फ परिकल्पना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड इलेवन। वे शैक्षिक प्रक्रियाएं जिनमें शिक्षार्थी अपनी विद्यालय शिक्षा अपनी मातृभाषा में आरंभ करते हैं और फिर विद्यालय में अतिरिक्त भाषाओं से जुड़ते जाते हैं, कहलाती है, क्या कहलाती है फ्रेंड्स? बहुभाषिक शिक्षा। ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा वन हंड्रेड ट्वेल्व। स्किनर की यह राय है कि बच्चे अक्सर भाषा अर्जन प्रक्रिया में डैश आ, क्या करते हैं, वयस्कों की नकल करते हैं। ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा one hundred thirteen number question, पियाजे द्वारा यह सुझाव दिया गया है कि बच्चे डैश के माध्यम से भाषा सीखते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कि बच्चे किस माध्यम से सीखते हैं, आत्मसातीकरण तथा समायोजन। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है वन हंड्रेड फोर्टीन नंबर क्वेश्चन, भाषा अधिगम के आधारभूत कौशलों पर अधिकार प्राप्त करने के लिए बच्चों को वाक्यों के जिस तरह के नमूने सीखने चाहिए वे क्या कहलाते हैं? तो वे कहलाते हैं संरचना। ऑप्शन नंबर टू थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन हंड्रेड फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन, अतिरिक्त द्वितीय भाषा में निर्देश पढ़ाते हुए किसी अकादमिक विषय वस्तु के शिक्षण के लिए शिक्षार्थी की घर की भाषा का इस्तेमाल करना क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है द्विभाषिक। ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है one hundred sixteen number question, द्विभाषिक शिक्षा एक शैक्षिक प्रक्रिया है जिसमें शिक्षा अधिगम प्रक्रिया में दो भाषाओं का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है one hundred seventeen number question, Skinner के सिद्धांत के अनुसार बच्चे कब सर्वाधिक रूप से भाषा अर्जित करते हैं? तो इसका right answer option number two हो जाएगा नकल करके, संकेत एवं सहारा देने पर, आकार के अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन हंड्रेड एटीन नंबर क्वेश्चन, पशु एवं मानवीय संप्रेषण के मध्य महत्वपूर्ण अंतर कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, पशु अपनी सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए संप्रेषित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड नाइनटीन, पियाजे के अनुसार पहले से उपस्थित किसी विचार में किसी जानकारी को समाकलित करने के लिए किसी के परिवेश को बदलने की क्या प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो यह कहलाती है समायोजन। ऑप्शन नंबर वन इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड ट्वेंटी, द्विभाषी शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में शिक्षार्थी की घर की भाषा के साथ साथ और किसका प्रयोग किया जाता है? द्वितीय भाषा में अतिरिक्त निर्देश दिए जाते हैं। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स हमारा हिंदी का पेपर सॉल्व हो गया। हम लोग आगे बढ़ते हैं और इंग्लिश के पेपर को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर 121 से 128 तक के क्वेश्चन जो कि पैराग्राफ से रिलेटेड हैं। चलिए पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर है 121, what is the author want this want the limits to be set for? तो इसका आंसर हो जाएगा option number three compassion. Next question है 122 number question, the focus of today's advertisement is mainly on.
toddlers. Option number 4 इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 123 number question, adults who were pampered in their growing years are generally found to be more dash in their later years. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number 1 anxious. Next question है हमारा question number 124, today children want more because they are lazy. Option number 3 इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 125 number question, read the following statements. A psychologist believe that too much love with will spoil the child. A वाला जो है हमारा वो सही हो जाएगा। बी है the parents today accept their children's undue demands also because they want to enjoy close relationship with him. B वाला भी हमारा सही हो जाएगा। सी है they prefer to indulge in escape psychology philosophy. Option number C हमारा गलत हो जाएगा। हमारा आंसर हो जाएगा A B true and C is wrong. Option number 4 इसका सही आंसर हो जाएगा। A and B is are right and C is wrong. Next question है 126 number question, coping in para 2 means the same. Coping का यहाँ पर मीन्स बताना है फ्रेंड्स, तो कॉपिंग का जो हमारा मीन्स हो जाएगा वो हो जाएगा फेलिंग। ऑप्शन नंबर 4 इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है 127 number question, which of the following sentences uses gear in the same way way as gear in para 4। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा option number 2, careless use of the clutch may damage the gears. Option number 2 इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 128 number question, shelling out is para 3 means the same as. तो इसका आंसर हो जाएगा option number 1 spending. Next question है question number 129, read the passage friends, passage से रिलेटेड क्वेश्चन है। 129 नंबर क्वेश्चन है हमारा, how has even pilgrimage been converted into adventurous travel opportunities. तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स हमारा option number 1 by making our heart understanding the truth of life. Next question है 130 number question, how does nature show its supremacy. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number 2 by unleashing its fury. Next question है हमारा question number 131, read the following statements. A the Vedas help mankind to become better human beings. A वाला हमारा सही हो जाएगा। बी है our forefathers made efforts to be worthy of such teachings. B वाला भी हमारा सही हो जाएगा। C we are following in their footsteps. C वाला हमारा गलत हो जाएगा। ए और बी सही है और सी हमारा गलत है। ऑप्शन नंबर 1 हमारा इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 132 number question, how does we seek happiness nowadays. तो इसका जो हो जाएगा आंसर वो हो जाएगा option number 4 by trying to win over our imperfections. Next question है question number 133, Supreme in para two stands for faith. Option number four इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है one hundred thirty four number question, fury in para three is used as a an. जो फ्यूरी है वो, वो किसके रूप में यूज हुआ है यहाँ पर, तो वो यूज हुआ है हमारा नाउन के रूप में। ऑप्शन नंबर वन इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है one hundred thirty five number question, tamper with in, with in para two means the same. Tamper with का यहाँ पर मीन्स बताना है जो पारा टू में दिया हुआ है ये वर्ड, तो वन थर्टी फाइव का आंसर हो जाएगा option number one adjust. Next question है हमारा question number one hundred thirty six, which of the following describe Krashen's natural order hypothesis. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number one, parts of languages are acquired in a predictable order. Next question है हमारा one hundred thirty seven number question, a procedural plan for presenting teaching language materials is method. Option number two इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है one hundred thirty eight number question, grammar translation method is known is known as classical method. Option number one इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है one hundred thirty nine number question, in which method, method mother tongue is not used at all. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number one direct method. Next question है one hundred forty number question, an example of scanning is to look for your best friend's phone number in your cell phone. Option number four इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा one hundred forty one number question, their input receptive skills a child hears in each language may, may affect vocabulary size according to the principle which states that. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number one, children learn what they hear the most. Next question है one hundred forty two number question, which approach makes use of carefully selected and graded items. इसका आंसर हो जाएगा option number three structural approach. Next question है हमारा question number one hundred forty three, referring to the level of consistency of an assessment tool and the degree to which the same results are obtained when the assessment tool is used repeatedly with the same individuals are, uh, sorry or group is called. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, वन हो जाएगा रियलिएबल, रिल, रिलेब, सॉरी रिलायबिलिटी। ऑप्शन नंबर वन इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number one hundred forty four, remedial teaching is given after diagnostic test. Option number four इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है one hundred forty five number question, The teacher divides the class into groups of five and gives some hand outs of a report and ask them to make notes and brief summary of it. What is this? What is she attempting to promote? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number two, cognitively advance language proficiency CALP. Next question है हमारा question number 146, errors are learning areas and feedback for A learners. A वाला सही है, बी द टीचर सही। तो हमारा आंसर हो जाएगा option number 3, both A and B. Next है 147 number question, kinesthetic, kinesthetic activities refers to bodily movement activities. Option number 2 इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 148 number question, A learner of class 4 is able to read the text and do the task based on it with the support of her mother. As per Vygotsky, her mother is dash her in the task. क्या करें फ्रेंड्स? ऑप्शन नंबर इसका आंसर हो जाएगा 1, स्कैफोल्डिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 149, the language proficiency of a child can be developed well by participating in task based activities. Option number 2 इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 150 number question, body language, gestures and eye gaze are example are the examples of non verbal communication. Option number 2 इसका सही आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोगों ने पिछले साल के सीटेट के जो ऑनलाइन एग्जाम हुआ था सीटेट का, उसका 30 दिसंबर 2021 का फर्स्ट पेपर सॉल्व किया है। फ्रेंड्स, आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि मैं जब भी कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।